नमस्कार दोस्तों, मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर और अगले तीन दिन किसान भाइयों के लिए बेहद ही खास रहने वाले हैं, क्योंकि अगले तीन दिन उत्तर भारत के लगभग 10 जिलों में ताबड़तोड़ मूसलाधार बारिश के साथ ओलावृष्टि होने का अनुमान आईएमडी के द्वारा लगाया गया है। मौसम विभाग में अगले तीन दिनों में उत्तर भारत के कुछ राज्यों में भारी बारिश की आशंका जताई है। मौसम विभाग ने कहा है कि पश्चिमी हिमालय रीजन में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। वहीं उत्तर भारत के कई राज्यों में तापमान तीन से छः डिग्री तक सामान्य से बढ़ा हुआ होगा। भारतीय मौसम विज्ञान के वैज्ञानिक आर के जैनामणि ने कहा है कि वेस्टर्न हिमालय रीजन यानी कि दो चक्रवाती तूफान उठा है, इसकी वजह से 28 फरवरी से और 2 मार्च और साथियों बता दें कि 3 मार्च को वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से हल्की बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी। पंजाब के उत्तरी हिस्सों में और जम्मू में भी बारिश हो सकती है। वहीं राजस्थान और दिल्ली में अगले तीन दिनों में तापमान दो से तीन डिग्री तक बढ़ सकता है। मौसम विज्ञान की ओर से जारी प्रेस विज्ञप्ति में बताया गया है कि दक्षिणी राजस्थान और उत्तर प्रदेश में भी अगले तीन दिनों में तापमान दो से तीन डिग्री तक बढ़ सकता है, जबकि गुजरात में अगले दो से तीन दिनों में तापमान में किसी भी प्रकार की वृद्धि नहीं देखी जा सकती है, लेकिन उसके बाद में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि देखी जा सकती है। मौसम विभाग ने बताया है कि नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस दस्तक दे रहा है, जिसकी वजह से मौसम में अचानक से बदलाव आएगा। 27 फरवरी से और 1 मार्च के बीच यानी कि इन तीन चार दिनों तक जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश होगी। इसके अलावा हल्की बर्फबारी होने की भी संभावना है। वहीं 28 फरवरी से 2 मार्च के बीच पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा 28 फरवरी को कश्मीर घाटी में और 1 मार्च को हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई गई है। जो पहाड़ी राज्य हैं इनमें भारी बारिश के साथ दोस्तों ओलावृष्टि भी देखने को मिलेगी। साथ ही में दोस्तों हिमस्खलन तो होता ही है, हिमस्खलन भी देखने को मिलेगा। साथियों, उत्तर भारत के जो राज्य हैं यहाँ पर किसान भाइयों की जो सरसों की फसलें हैं वो पककर तैयार है और जोरदार तरीके से कटाई चल रही है। ऐसे में दोस्तों अगर बरसात होती है और साथ ही में दोस्तों हल्की मोटी कांकरी गिरती है यानी कि ओलावृष्टि होती है तो किसान भाइयों को बेहद नुकसान होगा। और दोस्तों ये चक्रवाती तूफान है तो ये तो थोड़ा असर दिखाएगा ही। वैसे हर अपडेट मैं आपको चैनल पर देता रहूँगा, चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। साथ ही आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं, कहाँ से देख रहे हैं, कॉमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।